हाई फ्रेंज वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आप सबके साथ लेकर आई हूं फीज करी की रेस्पी देसी स्टाइल में तो आई होप आप सबको यह वीडियो अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा तो आप सब प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें और प्लीज सेयर करें त ठीखा ज्यादा पसंद करते हैं तार मीर्च की डितकी बरहा सकते हैं नहीं तो कम कर सकते हैं आप इसे तैस के लिए टकल पानी अधरी हूं और कम सब नौनार न रेटि कर लेंगे त्यूर्ता तो यहां यह पेश्ट रेडी हो चुका है आप इसमें और मसालास कर लेते हैं ते एक चमच केचन किंग मसाला ली हो और एक चमच हल्दी और तीक चाहिए तो मिर्चा डाल सकते हैं मैं नहीं डालूंगी उसके बाद यहां एट करोंगी मीट मसाला एक चमच और इसमें बस सारा मसला रेडी हो चुका है तो यहां यह मचली को दो कर तो यह मचली में हल्दी एक आधा चमच हल्दी एट करूंगी आप चाहे ते इसमें नमक और मीर्चे एट कर सकते हैं लेकि मैं नमक नहीं एट करती हूं इसलिए क्योंकि मचली कोई-कोई उड़ने अच्छी तरह गरम हो जाएगा धूआ मतले निकलने लगए उसके बाद ही मचली इसमेट करें नहीं तो मचली नीचे से चिपकने लगता है जब अच्छी तरह गरम हो उसके बाद ही तो अब मचली को फ्राइ कर लेंगे तो एक बाद में जितनी मचली हो सके उतने फ्राइ करेंगे और उसके बाद और मचली है फिर फ्राइ कर लेंगे तो एक तरफ से लाल हो चुका है तो अभी इसको पलट के फिर दूसरी तरफ से भी ऐसे ही फ्राइ कर लूँगी एक बार ऐसे बना कर देखे बहुत टेश्टी बनेगा आप बार बार बनाएंगे अगर ऐसे नहीं बनाते होंगे तो एक बार ऐसे बना कर देखे तो यह मचली हो गया है फ्राई अब इसको निकाल लेंगे उसके बाद और मचली यह भी फ्राई कर लेंगे तो बस मचली एक एक करके निकाल लेंगे और उसके बाद और मचली एक फ्राइ करेंगे तो यह लाल बिल्कुल ब्राउन कर लेना है इससे टेश्ट अच्छा आता है अब यह सारी मचली निकाल ली हो तो अब इसको थोड़ा नीचे से चिप्ट कर रहता है तो उसको छोड़ा लेंगे उसके बाद ही दूसरी मचली एट करेंगे नहीं तो नहीं वह जलने का डर रहता है तो और जो मचली बचा है उसको भी एट करके और उसको भी फ्राई कर लेते हैं तो एक बार में थोड़ा अलग ही अलग मचली डाले और जितना हो सके उतना ही एक बार में फ्राई करें और यह लाश्ट मचली बची है इसको का इसे लाव करेंगे तो यह मचली हो चुका चुका अब है तो मचली सारी फ्राई हो चुकी है तो अब इसी ओयल में मेठी एट करके मेठी को लाल कर लेंगे जब मेठी ब्राउन हो जाएगा उसके बाद इसमें मेठी एट करेंगे तो मेथी लाल हो चुका है अब इसमें मिर्चा एट कर देंगे मेथी को अच्छी तरब लाल कर लेंगे नहीं तो मेथी का जो टेस्टर नहीं आता है तो बस अब इसमें मिर्चा एट कर लेंगे मिर्ची की क्वांटिटी मैं कम रखती हूँ आप ज्यादा कर सकते हैं तो इसके बाद जो सारा मसाला एट रखे थे वो एट कर लेंगे और मसाले को भी थोरा सा पानी डाल के इसको अच्छी तरह भूनेंगे तो मसाला नीचे से बस चिपके नहीं इसलिए थोरा सा पानी एट करेंगे जो कटोरी है उसमें थोरा सा पानी डाल के उसको इसमें अच्छी पानी रहता है जो जो हल्दी का पानी रहता है मजली जो वह भी एट कर देंगे चाहे तो अनाई तो नहीं भी कर सकते हैं तो अभी अच्छी तरह भूनेंगे जब तक पूरे अच्छे से ओल ना छोड़ दे जब अच्छे से ओल छोड़ देगा इसका मतल़ मसाला भून चुका है तो अभी इसमें नमक एट कर देती हो तो नमक स्वाद अनुसार आप एड़ कर सकते हैं देड़ चमच में पर्फेक्ट स्वाद अच्छा आएगा आप ज्यादा कम खाते होंगे तो आप ज्यादा कम कर सकते हैं स्वाद अनुसार एड़ कर सकते हैं उसके बाद अभी और अब मसाले को भूल लूगे क्योंकि अभी तो बस नीचे से, और आज को medium ही रखेंगे, आज को ज्यादा तेज नहीं करेंगे तो बस अब ये मसाला हो चुका है, देखें, कलर भी चेंज हो चुका है, और नीचे से नीचे से देखें, पूरा चारो तरप से ओल थोड़ चुका है देखे ज़ादा गारी बी अच्छी नहीं लगती है नहीं ज्यादा पतली तो बस 2 कटोरी पानी एट की हूँ ओर देख लूँगी अगर गारा ज्यादा लगीगा तो थोड़ा सा ओर एट करूंगी पर पहले पानी दाल कर उसको चला कर उसके बाद देख ले अगर ज्यादा गारी लगे तभी पानी एट करें नहीं ते एक बार डालने से पतला हो जाता है तो बिल्कुल टेस्ट खराब हो जाता है क्योंकि ग्रेवी मचली का घ्रेवी ज़्यादा पतला नहीं ज़्यादा गए्ट अच्छी तरह बाइल हो रहा है अब इसमें मचली फ्राइक करके रखें वह एट कर देंगे अउसके बाद पिर बैल करेंगे तो बस थोड़ा सा केरफूली रखें क्योंकि मचली हाथ जलने का डर रहता है तो फारि मचली है एड़ कर देती हो और पाँच मिनट इसको बस बॉायल होगा उसके बाद अगर आप सबको थोड़ा खटा पसंद हो तो आप आम चूर या टमाटा भी एड़ कर सकते हैं तो और टेश्टी मैं खटा लगता तो टेश्टी लगता है तो सारी मचली एड़ कर चुकी हो उसके बाद अभी अब इसको ढखके थोड़ा और पका लेंगे पांच मिन्ट और उसके बाद रेडी हो जाएगा तो देखें यह अच्छी तरह बॉयल हो रहा है और अच्छी तरह पक चुका है तो यह मचली विल्कुल सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है तो आ और शेयर करें तो देखें कितना अच्छा परफेक्ट कलर भी आया है देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है थोड़ा सा यह ठंड़ा हो जाएगा तो इसका कलर और अच्छा आ जाएगा तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक चे और चैनल को करें और सेयर करें तो थेंक्यी फूर वाचिंग फिर मिलते हैं अगले वीडियो में बाब बाय टेक कियर